नमस्कार जंदंद्र टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ साहिल दूलिया अमारी इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है तो हरियाना में कोरोना महमारी के बीच आउट्सोर्सिंग पर लगे करमचारियों का मुद्दा एक बार फिर गर्मा गया है आउट्सोर्सिंग पर लगे करमचारियों ने हरियाना में कई जगहों पर जिलास्तर पर प्रदर्शन किया और आउट्सोर्सिंग प्रनाली को बंद करने की मांग की महीं दो दिन पहले ही हर्याना की शहरी निकाई स्थानिय निकाई मंत्री अनिल विज ने मुख्य मंत्री को एक पत्र लिखकर आउट्सोर्सिंग पॉलिसी पर सवाल उठाएं अपने पत्र में अनिल विज ने कहा है कि आउट्सोर्सिंग पॉलिसी से केवल भष्टा चार बढ़ा है और ठेकेदार करमचारियों का शोशन कर रहे हैं विज ने कहा कि सरकार से आउट्सोर्सिंग के बजाए कई विभागों में कॉंट्रेक्ट के जरिये भरती करनी चाहिए ताकि लोगों को किसी तरह की दिक्कतों का सामना ना करना पड़े हर्याना के स्वास्मंत्री अनिल विज इससे पहले भी मुक्यमंत्री मनोहरलाल को आउट्सोर्सिंग पॉलिसी को खत्म करने को लेकर पत्त लिख चुके हैं लेकिन अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई है वहीं सर्व करमचारी संक्य अनुसार प्रदेश में करीबन 50,000 से जादा करमचारी आउट्सोर्स पर काम कर रहे हैं जिन में सबसे जादा 15,000 बिजली विभाग में और करीबन 10,000 स्वास्त विभाग में तैनात है ये सबी करमचारी करीबन 8 से 10 सालों से कई विभागों में लगे हुए लेकिन ठेकेदार की ताना शाही के चलते इन करमचारीों को ना तो पूरा वेतन मिलता है ना ही इने PF और ESI का फाइदा मिल पाता है तो आउट्सोर्सिंग का मसला एक बार फिर से गर्मा गया है इसी पर आज हम चर्चा करने वाले हैं तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे वंदना पोपली जो की बीजेपी की प्रवक्ता है वो हमारे साथ चर्चा में शामिल होंगी तो चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं कि सब्से पहला सवाल शुबाश लांबा जी आपसे रहेगा जिस तरीके से जो ठेकेदारों की मनमानी का शिकार ओट्सोर्सिंग करम चारी हो रहे हैं उस पर क्या कहेंगा देखिए साइल जी जब भारत्य जिन्ता पार्टी सरकार सत्ता में आय थी 2014 में तो बाकादा तोर से गोशना पत्र में वाइदा किया गया था कि ठेका पर था ये जो पोलिसी है ये बरिश्टाचार की जन्नी है सोचन की पोशक है और हमें सत्ता माने का मौका मिला तो हम इसको खतम करेंगे, कच्चे करमचारियों को रेगुलाजिसन का काम हम करेंगे लेकिन अब साथ साल हो गए और जो माननी विजसाव कह रहे हैं बिल्कुल ठीक ही कह रहे हैं हम आप देख रहे हैं कि हमने माननी मुख्यमंत्री जी से बादचित की कि आप 18% GST उनको दे रहे हो सर्विस चार्जिस दे रहे हो ESI EPF का जो पैसा है वो ठेकदार ड़कार रहे हैं सरकारी खजानने को नुक्षान हो रहा है और मजदूर को पैसा नहीं मिल रहा है और मज़ेदार बात ही है साहिल जी के अंदर हमने सिकायत करी मान्य मूल्चन सर्माजी मंत्री महदने उसकी जाच कराई वो जाच में ठीक पाए गए एटियम और पास्वुक भी ठेकदार के पास ही मिली जी और बाकदावन रिकोर्ड है के कमटी में ब्रस्टा चार के बड़े आरोप लगे जी और सीजन की तरह ठेकदार इसका यूज करते हैं एक ठेका बदल गया दूसरा ठेकदार आ गया असी असी साठ साठ हजार रुप लेकिन इसके बावजुद निकाल रख्या है और ना मंत्री की सुन रहा है ना डारेक्टर जर्नल एल्ट सर्विशिज की सुनी जा रही है तो यह कौन सा मतलब नए प्रगार का निव इंडिया बना हुआ है कि जो नियम कानून कायदों को मानने को तयार नहीं है यह खाने लग रहा है इसलिए हम यह मांब कर रहे हैं कि ठेका परता को खतम किया जाए और डॉल्स सरकार के पास वंद्रा जी हमारे साथ जड़ी हुई है प्रवक्ता है बीजेपी की वंद्रा जी क्या कहेंगी आप जिस तरीके से विपक्ष तो लगातार इसकी मांग उठाता ही रहा है कि जो ये आउट्सोर्सिंग पॉलिसी है उसे खत्म कर दिया जाए लेकिन आप तो सरकार के अंदर भ कर रहे है आज नहीं इसके बारे में पहले भी चर्चा की थी और मानिये मुख्य मंत्री जी ने और जितना हमारा मंत्री मंदला है उन्होंने बैठ से डिसाइड किया था कि जो आउट्सोर्सिंग की जो ये पॉलिसी चलिया रही है उसको खतन करना बहुत जरुए है कि बिल कि हाथ का पैसा कोई खाना सके तो हमने अपनी तरह से प्रयाज किये आपको बताना चाहूंगे कि 2018 में भी हमने आउट्सोर्सिंग को खतम करने के लिए स्टेप चुछाए और बहुत सारी जगे पर आउट्सोर्सिंग के बिना हमने एड़ॉक बिसिस पर भी लगाने शुर करोना में रहा है अब करोना से थोड़ा सा उब्रे है तो हमारा पूरा धिहन है एक-एकर के चीजो को ठीक कर रहे हैं बहुत सारी चीज़े खरादी 18 में थे हमने इसका प्रयास किया तो हम इसको बहुत सारी जो पोस्त है वो हम अडोग पर लिया थे अगर हम गुद्ध की प्रवक्ता है वो भी हमारे साथ चर्चा में बने हुए है उदेवीर जी क्या कुछ कहेंगे जिस तरीके से आउट्सोर्सिंग पॉलिसी को खत्म करने की मांग लगातार उट रही है जी साहिल जी मैं पहले इस बात पर आना चाहूँ को जो अनिल विज साब ने जो चिट्थी लिखी है जी सीम साब को कोई नहीं बात नहीं है यह सरकार पूरी तरह से प्रच्चाचार में लिफ्ट हो लिफ्ट है चाहे हो सर्विश कमिशन के चैर में नियुक्त करने के बारे हो चाहे खादे एवं बीज बंडार में करप्शन के बात के अकॉर्डिंग हो या आउट्सोर्सिंग पॉलिसी में हो यह मामला सबसे पहले में बंदना ची को या दिलाना चाहूँगा चौदरी गर्वी ने कहा था कि हम इस पॉलिसी को लालच दे कर पैसे आने बारे हैं और इसमें इनके मंत्री और विधायक भी यह मानते हैं कि पैसे लेके इसमें लगाया जाता है और पैसे लेके ही आगे करमचारी को continue की रखकर आ जाता है वह है अनिल भीजीन है अपने चिटी में भी लिखा है यह ही नहीं के दुर आपकर is नहीं के वाल और इसके जो मापदंड है क्योंकि इसमें जो भी contractor है वह सभी सरकार के नुमाइंदे हैं जो भी contractor है वह सारे मापदंडों को अंदेखा कर रहे हैं जाहे उसमें महिलाओं के बाले में मांदित्र काश होता है उस बारे हो चाहे शिक्षा के मापदंड हो उस बारे हो और चाहे करमचारी की जो प्रगति रिपोर्ट है वो हर महीने DC को सौपनी होती है उस बारे हो और एक जो लामबा जी ने सुभाष ल सबसे बड़ी सामने आई जो सब्सक्राइब करने चाहिए जो कि भारती सविदान के अनुसार भी गलत है और एक बात और बता दूम करनाल में जो आशा वर्कर्स को जो सेंटर इसने 50 लाक रुपए और अभी तक लाउन नहीं कर दौरान था और अभी तीन कर्यीव हर्याना में 3,000 ऐसे सरकारी स्कूल हैं जिसमें कई पदों पर अध्यापक नहीं है कई पदों पर मुख्यादापक नहीं है जिसके कारण जो विद्यार्थी हैं उनकी संक्या घट रही है दिन पर दिन घट रही है और यही नहीं आपको मैं एक और चीज बता दे हिंदुस्तान में सबसे जादा है 44% के हिसाब से अनिपलॉइमेंट है हर्याना में जो कि सबसे जादा पहले 2019 अपरेल में थी 28% के हिसाब से जो कि अब बढ़के 44% हो गई है तो मैं यह कहना चाहूंगा सरकार कहा है सरकार क्यों नहीं सुन रही है इसमें सिर्फ करमचारी पिषडा वर्ग भी सारे वर्ग वर्ग सारे ही दुखी है एक बहुत बड़ा यह जो परशासन है यह का ठीक है राइसिंग गूजर जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें भी चर्चा में शामिल कर लेते हैं राइसिंग जी आप क्या कहेंगे जिस तरीके से लगा प्रदेश के ग्रह मंत्री जी के पास दो विभाग हैं विभागों की कारिया शेलिज उनकी कारिया कुशल्टा के मामलों में नित्यकत फैसलों को लेकर पार्थ तस्क्रता से जुड़े सारे कारियों में नाकाम हो चुके प्रश्टा चार के सारे आलम स्वास्ते विभाग में देखे प्राइड और आक्सिजन को लेकर प्राइवेट लूट किस तरकार इनकी आखों के सामने हुई इन्हों ना देखी आप क्या है यह जो पान्य ग्रह मंत्री जी का पत्र है यह पत्रों में और सुर्षों में और ट्वीड पर रहना प्संद करते हैं आप देखे कि जब सरकार बढ़ी थी सरकार बढ़ी चीज़ जब इनके पास ग्रह मंत्राला आया और इनके पास CIDV भाग अलग किया गया तो CIDV भाग लेने के लिए केंदर सरकार के पास पहुंचे अपनी बात कहने के लिए कि जब सकस्य हुई और फिर आखिर में तैग हुआ कौन अधिक संग की सेवा करेगा और संग में सेवा का भाव आप राजनिती की रूप से समझते हैं उस वेक्ति को उस नेता को CIDV भाग जिया गया और बाद में यही परिपाटी दीजिपी की नुक्ति को लेकर गुई तो पूरी तरह से हर्याना सरकार जो है वो केवल जनता का ज्ञान जो लगारतार में ने बताया कि आंकडे क्या बता रहे हैं यह माई की आखडे क्या है रोजगार क्या है वह हमारे जो प्रडवंदन सरकार के मुख् प्रडवंदन सरकार को अपने जेतों के लिए पुला है बस्ता चार पुरी तरह से बढ़ रहा है और परदेश की हालत मैं चाहता हूं जो देश को नहीं बिकने देने वाले जुबला जीवी है उनकी शड़िन तरकारी गिरों ने पूरे देश को सरकार को बेश दिया है ठीक है ठीक है ठीक है राइसिंग जी सुनिए बंदना जी बिल्कुल आपके पास ही आऊंगा मैं जवाब लेने के लिए फिलाल यहां एक छोटे से ब्रेक के लिए हमें रुकना होगा उसके बाद जवाब लेंगे वंदना जी से तो फिलाल यहां वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का जल लोटेंगे आप बने रहे हैं आप देख रहे हैं जन्तन्तर टीवी पाँच करोड से जाधा टेस्टिंग करने वाला देश का पहला प्रदेश बन चुका है यूपी कुरुना संक्रमण को प्रभावी ढंक से नियंत्रित कर चुकी योगी सरकार अब सबसे बड़े टीका करणा भ्यान में जुटी है इस महा टीका करणा भ्यान के तहट तीस दिनों के भीतर प्रदेश के एक करोड लोगों को टीका लगाने का लक्ष है जबकि साथ दिनों के भीतर तीन करोड लोगों को वैक्सीन लगाने का लक्ष रखा गया है प्रदेश के सभी 75 जिलों में 18 साल से उपर के सभी नागरिकों का ठीका करण किया जा रहा है साथ ही हर जिले में 12 साल से कम उम्र के बच्चों के अभिभावकों के ठीका करण हे तू स्पेशल भूध भी बनाएगे हैं योगी सरकार के महा ठीका करण अभ्यान का हर उम्र और हर वर्क के लोगों ने स्वागत किया है पैसे देखर भी जो वेक्चीन नहीं मिल रहा है हमारे देश में मुफ्त में उपलब्ध करा रही है सरकार वेक्चीन पूरी तरह से स्रख्षित है आप वाहों से दूर रहे और वेक्चीन ज़रूर से ज़रूर लगवा ये वैकसीनी लगवाने से किसी मेकार कोई भी दिक्कत नहीं Terror मैं आप सभी ज़ sincer परता हूं कि सभी लोग वैकसीन लगवा है वैकसीन जरूर लगवाएं चुकर्य वैकसीन जी हम आपको ओविट से ऑचा सकता है इस सरकार दोरा कवच हम लोगा को प्रदान किया गया है आप देख रहे हैं जन्तंतर टीवी तो ब्रेक के बाद हमारी इस खास परिशकश में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है ब्रेक से पहले हम चर्चा कर रहे थे आउट्सोर्सिंग पॉलिसी को लेकर और तमाव महमान हमारे साथ जुड़े हुए है ब्रेक से पहले जिस तरीके से हमने चर्चा की थी सुभाश लामा जी आप से जानना चाहेंगे जिस तरीके की तमाम जो दलीले हैं वो आपने यहां पर सुन ली तमाम अलग अलग पार्टियों से जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से करमचारियों को काफी सारे लाब यहाँ पर मिलने चाहिए लेकिन outsourcing policy की तहत जो लोग काम कर रहे हैं उनको वो लाब भी यहाँ पर नहीं मिल पाते और एक बड़ी निराशा उनके हाथ लगती है इस पर क्या कहेंगे जल्दी से कि ऐसा है साहिल जी एक तो मैं यह करना चाहता हूं कि यह जो बार बार कहते हैं पिछली सरकार के टाइम से चले आ रहे हैं दो हजार पंद्रा में जो भाजबा सरकार थे उसके टाइमस सोदनीश पोलिशी में हुआ है और जो एस्क्रो अकाउंट होना चाहिए यानि कि करमचारी का वेतन पीएफ यह उसके खाते हम जणा चाहिए लेकिन वो खाते नहीं खोल रहे हैं उसके साथ-साथ जो प्रकृत का आदमी तो उसमें कोंट्रेक्ट पर नहीं लगेगा और उसके बाद बदल जाता है तो दूसरा कॉंट्रेक्ट रहता है यह लेवर कमिशनर हर्याने की चिठी है और चीप सेकरेटरी हर्याने की चिठी है अब पिछले महिने की किसी भी सफाई करमचारियों को नोकरी से न पूरे चले गए कितना समय लगा करोना दो साल एक साल हुआ है पहले पूरे टाइम चलाएगा यह पोलिशी क्यों नहीं अटी मतलब यहां बिल्कुल सोचलिस का पुरी तरीकेश हो रहा है ठीके इसके साथ हम यह भी करें ठीके पिछले 18 महीने का 200 क्रोट रुपे टीए को सब्सक्राइब है ठीक है जवाब ले लेते हैं वंदिना जी क्या कहींगी तमाम आरूप यहां पर लग रहे हैं और 2015 में संशोधन की बाद भी निकल कर सामने आईए जवाब देना शाओंगी है ठोड़ा जल्दी के प्रवक्ता है उन्होंने का कि सबसे पहले आवे सिंग्स उताला नहीं आवाज उटाई और मनोहर और तुश्यंस की बात की तो लानबा जी ने अभी आपकी बात काट दी कि 2015 में इस तन्शोधन की बात हो चुकी थे हम इस चीज ने पर आ चुके थे कि हमें धीरे धीरे इस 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 पर नाली को आउस्सोर्सिंग बढाने को बिल्कुल खेकम करना है और हम उसके प्रतीब हैं और बहुत जल्दी आपके सामने यह वाले सिटूशन आएगी हो सकता है आपको लगता हो कि 2015 से हम कर रहे हैं कुछ चीज़ों में टेक्निकल एटी में टाइन लग जाता है एंडिये वन में हो सकता है 370 नहीं हो एक सेकंड में गई थी तो यह समझे कि हमारा पूरा ध्याने जिन्ता की तब और अगर कहीं तर गड़ बड़ है तो हम ठीक करने का प्यास करेंगे यहां पर दूसरी बात प्रवक्ता आपको बताना चाहूंगे हमारी सर्कार नहीं शुरु किया था शेडियूल टाइज में आरुक्षण है तो हमारी सर्कार में शुरू किया ता आप पूरा पढ़कर आया करें आपको इमालूम होना चाहिए और यहां पर आपने एक और प्रस्कार उड़ाया कि तोड़ा जल्दी वंदना जी हमारे पास समय कम है और जो में मुद्धा है हमारा उस पर आई है जी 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 ओस्पिटल की बात आप कर रहे थे कि ओस्पिडल में लूट होई लेकिन वो जो जो चली रखना मज़ जाने देना यह आउस्पिट्रिक के नाम पर जो लूट किया करते थे पर्शियां आपके इस नेताओं की जब प्रहुत कर दिते हैं आपको यहां पर जवाब सुनना चाहिए आपको मालूम होना चाहिए आपको चाहिए तो जई वन्हाजी राइसिंग जी तो यहां पर नोग्त दिलेगी और आउस्टोर्स इंग में आपको बहुत बजल्दी बजलाब दिखने को बढ़ें और आप दिखेंगे कि फिर्णाली कि तरफ उद्यवीर जी कुछ कहना चाहिए जी उद्यवीर जी अपन बात रखिए जल्दी मेरा सवाल वंदना जी से है वंदना जी ने का कि SCST के लिए हमने रिजर्वेशन इसमें आउट्सोर्सिंग किया तो अगर रिजर्वेशन की आउगा तो उनके पास आकड़े भी होंगे कितने SCST लगते हैं हर एक डिस्टिक में क्या वंदना जी से बत खबर शापी यह बोलती हैं गलत खबर शापी कि जो विद्यारतियां वो गट रहे हैं पर वो गलत नहीं थी ऐसा है साहिए देखे देखे कई सारे मुद्दे हैं यहां पर लेकिन अभी हम जिस पात पर चर्चा कर रहा है वो है आउट्सोर्सिंग पॉलिसी और कि आप देते हैं वंद्रा जी यह जो आउट्सोर्सिंग लगा रहे हैं वो बीजेपी विदाय को या MPO के ही व्यक्ति है ठीक है ठीक है वंद्रा जी जल्दी से जवाब दीजे फिर राइसिंग जी के पास जाएंगे जिम्मेदार और बड़े चैनल पर बैच कर आप आरोप लगा थीक है राइसिंग जी जल्दी से अपनी बात रखिये समय बहुत कम है हमारे पास जल्दी राइसिंग जल्दी अरशिंग अपसूंपर आप अपर में है आपकर लगातार चाहाँ ए कि प्रतार विधायपों हु में और लोगों में तहेतों नहीं हुँआ है जल्दी से बताइए सरकार से आपकी क्या मांगे समय बहुत कम है हमारे पास जल्दी कि एक तो मैं यह कर रहा हूं बंद्राजी से के सिर्षा मैं साथ साथ अजार रुपे पैसे ले करके ठेका करमचारी को नौपरी से लगाया यह तो अब जो प्रेंट लग रहे हैं फिर उनको ट्रांसपर कर रहे हैं जी दूसरा चाहिए भिवाने की बात हो रहतक की बात हो ऐता तिसे परकार से लिष्टें अब आ रहे हैं वोड़ पैसे लगाते हैं पूरी कानी मिल पैसंर हो रहा है। जल्दी से जल्दी से जवाब दीजिए जल्दी मुझे लगता है कि अगर कहीं पर यह साई की पैसे जमाह नहीं हो रहे आपको इमेज्येटली कम्प्लेंट करनी से खेंगे जोगे जब जब इसे खार रहे हैं कि अगरे हैं जुद्ध मैंद जी ठीक है ठीक है ठीक है राइसिंग जी वंदरा जी उदेवीर सिंग जी और सुभाश लामबजी हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए आपका बहुत शुक्रिया समय की कमी के चलते हैं इस चर्चा को हमें यहीं विराम देना होगा तो आउट्सोर्सिंग पॉलिसी को लेकर एक बार फिर सवाल खड़े हो गए हैं अनिल विज ने भी यहाँ जाते दिक्कतों का सामना वो कर रहे हैं तो आने वाले समय में सरकार इस पर क्या बड़ा फैसल लेती है यह तो देखने वाली बात होगी फिलाल इस चर्चा में मेरे साथ इतना ही आप बने रहिए और थोड़ी ही देर में 6 बचकर 28 मिनट पर देखिए अपना उतराखन देखिए